गोलियर जिले में कृशी मंत्री एंदिल सिंग कसाना ने कॉंग्रेस और किसानों को लेकर ऐसा बयान दिया कि उसकी चर्चा चारों तरफ है दिरसल कृशी मंद्री का शाना राखुल गांदी द्वारा के सानों के मुद्दे पर सरकार को घेरने के सवालों का जवाब दे रहे थे तभी उन्होंने कॉंग्रेस बसपा समेथ तमाम विपक्षी डलों को अस्वित वहीन बताया उन्होंने कहा कि किसी का कोई अस्तित्व ही नहीं है जन्ता 22 तारिक को देश में अस्तित्वत तैकर चुकी है वहीं कॉंग्रेस निता राहूल गांदी की यात्रा पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस केवल चुनाव के वक्त मुद्दे उठाती है और चुनाव के बाद भूमिगात हो जाती है राहूल गांदी की यात्रा का कोई असर लोगसभा चुनाव पर नहीं पढ़ने वाला है गॉलियर से योगेश बिसारिया की रिपोर्ट अब ये तो जनता बताएगी आई से मैं क्या कह सकता हूं वादि कोई किसी का अस्रे तो नहीं है और अस्रे तो से कर चुकी है जनता बाइस तारी को देश का अस्रे तो तय हो गया है और मैंने अभी यह से कहा कि आवकी बार चार सौ पार और आवकी बार फिर दूराओ